धर्मराज की कथा धर्मराज हर दीन सुबह प्रभु श्री विश्णों के दर्शन के लिए आते हैं प्रभु के दर्शन करने के बाद धर्मराज उस दिन का काम शुरू करते हैं एक दिन की बात है धर्मराज प्रभु नारायन के दर्शन करने के बाद वापस यमलोग में जा रही थे उन्होंने मंदिर के बाहर देखा कि एक छोटा सा पक्षी खेल रहा है धर्मराज चले जा रहे थे कि नजर वापस करके उस छोटे से पक्षी को देखने लगे और फिर अपने रास्ते में चले गए श्री विश्नु जी का वाहन पक्षी राज गरुर वहीं खड़े थे यह सब घटना देखकर गरुर जी को पता चल गया कि इस छोटे से पक्षी का आज अंध होने वाला है गरुर जी जानते थे कि धर्मराज जी इसको तेड़ी द्रिश्टी से देखते हैं उसका टाइम खत्म हो जाता है गरुर जी अपने मन में बहुत दया आया उन्होंने सोचा कि इस छोटे से पक्षी को मृत्यू की चंगुल से बचाएंगे यह सोचकर गरुर जी उस छोटे से पक्षी को पीट में बैठा कर बहुत दूर तक ले गए और एक पिट के कुरट में छोड़ाएं गरुर जी ने सोचा इतनी दूर से यमराज इसका कुछ पता नहीं पाएंगे अगली दिन में धर्मराज जी आए और प्रभु का दश्न किया फिर वापस जाते समय गरुर जी से कहा गरुर मुझे मालुम था तुम ऐसा करोगे क्योंकि तुमको पता जल गया था इसका अंतिम समय आ गया है किन्तु ये संभर नहीं होता है विधाता की निर्देश आनुसार ये स्रिष्टी चलती है जिस समय में जैसा होना चाहिए ऐसा हो कर ही रहता है कोई उसको जुटला नहीं सकता तुम सब जानते हुए भी उसको वचाने की कोशिश की तुम्हारा प्रयास व्यर्थ गया क्योंकि हर प्राणी के लिए मृत्यू का समय और स्थान जन्म होने के साथ साथ निर्धारित हो जाता है ये स्रिष्टी का नियम है इस विधान को स्वयम ब्रम्भा जी भी टाल नह ईसकते धर्मराज जी ने गरोर जी को इतना ही कहा और जहां उस पक्षी को छोड़ा था वहां जाकर देखने के लिए निर्देश्ट या धर्मराज जी की ये बात सुनकर गरोर जी ने ततक्षनुसी जगे पर गए, वहाँ जाकर देखा तो वह छोटी इसी पक्षी वहाँ नहीं है, गरोर जी के मन में बहुत अफसोज हुआ, गरोर जी वापस आने का बादियम राज जी से पूछा प्रभुई क्या हुआ, धर्मराज जी ने जवाब दिया कि उसक का वक्त कम था, इतना कम था कि यह छोटा सा पक्षी इतनी दूर तक इतने कम समय में पहुँच नहीं सकता था, इसलिए विधान के अनुसार तुमने पीठ पर बैठा कर उस चिडिया को निर्धारित स्थान पर पहुँचा दिया, वही पेट की अंदर में एक साप रहता थ तुम उस पेट में पक्षी को छोड़ने के बाद साप उसको खा गया, मेरे लिए जो काम मुश्किल हो रहा था, तुमने उसको आसान कर दिया, तुम्हारी वजह से ये काम सही समय और सही जगह पर हुआ, इसलिए तुमको धन्यवाद देता हूँ, धर्मराज जी ने ये ब बात गरोर जी को समझा दिया और अपने काम में चले, थैंक्स फोर वाचिंग, ऐसा मैं जड़र कहनी सुनीन के लिए है मेरे चानल को सब्सक्राइब कारिन, लाइक कारिन और कामेंट कारिन